बॉलीवुड का एक और कपल हुआ स्प्लिट। Esha Deol ने कंफर्म किया कि वो अपने पति भरत तख्तानी से अलग हो चुकी है। Esha Deol की भरत से सेपरेशन की खबरें पिछले कुछ समय से आ रही थी, लेकिन तब इन खबरों को मीडिया रूमर्स बताया गया था क्योंकि ऑफिशियली Esha Deol या भरत दोनों में से किसी ने भी कंफर्म नहीं किया था। लेकिन अब एशा और भरत ने एक जॉइंट स्टेटमेंट के साथ कंफर्म कर दिया है कि ये दोनों अलग हो चुके हैं। एशा और भरत ने स्टेटमेंट में कहा, हम ये कंफर्म करते हैं कि हम अलग हो चुके हैं। ये divorce बहुत ही आराम से हुआ है और बच्चों के इंटरेस्ट में जो कुछ भी अच्छा होगा वो हम करेंगे और सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वक्त में हमें प्रिवेसी दे। कुछ इस तरीके से ये स्टेटमेंट आया है। एशा और भरत के रूमर्स सेपरेशन के तब उड़े जब पिछले एक साल में एशा ने भरत के साथ अपनी एक भी फ़ोटो नहीं डाली। इनफैक्ट अपने मदर के birthday के बड़े सेलिब्रेशन पर भी वो भरत के साथ नज़र नहीं आई, दिवाली पर भी वो भरत के साथ नज़र नहीं आई। आखिरी पोस्ट उन्होंने भरत के साथ डाली थी लास्ट ईयर जब उनकी एनिवर्सरी थी तब। उसके बाद उन्होंने भरत के साथ एक भी फ़ोटो नहीं डाली। इससे ये समझ आता है कि पिछले एक साल में ही दोनों के बीच दूरियां आई है और दोनों ही सेपरेट हुए हैं और आज दोनों ने ये सेपरेशन कंफर्म कर दिया है। एशा और भरत की शादी की बात करें तो 2012 में इन दोनों ने शादी की। इस शादी से इन्हें दो बेटियां हैं, मिराया और राध्या। एशा को भरत स्कूल टाइम से जानती थी। एक इंटर स्कूल कंपटीशन के दौरान उनकी भरत से पहली बार मुलाकात हुई थी और उसके बाद दोनों की दोस्ती हुई और दोनों में प्यार बढ़ा। एशा चाहे बॉलीवुड इंडस्ट्री में आ गई, लेकिन फिर भी उनका प्यार कोई नहीं छीन पाया। उन्होंने भरत से ही 2012 में शादी की। हालांकि ये शादी ज़्यादा लंबी नहीं चल पाई और अब एशा भरत से अलग हो चुकी है। यही कारण है कि पिछले एक साल में Esha Deol अपने पति से ज़्यादा अपनी मदर hemamalini के साथ नजर आई और उन्होंने फिर से इंडस्ट्री में काम ढूंढना अग्रेसिवली शुरू कर दिया है।